उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य अम्बेडकर नगर पहुंचे, जहां उन्होंने पदाधिकारियों और अधिकारियों के साथ में कलेक्ट्रेट में बैठक की। साथ ही अधिकारियों को उचित दिशा निर्देश दिया। केशव प्रसाद मौर्य ने मीडिया से भी बातचीत करी और कहा कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी सरकार 24 करोड़ जनता के लिए संकल्पित है। लखीमपुर कांड पर बोलते हुए केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि किसी भी अपराधियों को छोड़ा नहीं जाएगा, सभी पर कठोर से कठोर कार्रवाई जरूर की जाएगी। अखिलेश यादव पर भी निशाना साधते हुए डिप्टी सीएम ने कहा कि जिसके घर शीशे के होते हैं वो दूसरों के घर पर पत्थर नहीं मारते। आज जनता एसपी की सच्चाई जान गई है।